टीम इंडिया के संकट मोचन और वेरी वेरी स्पेशल के नाम से मशहूर एक हैदराबादी खिलाड़ी, जिसे माना जाता था टेस्ट क्रिकेट का बेताज बादशाह, जो था कंगारुओं के लिए काल। दो सौ इक्यासी की पारी खेल पक्की की टीम के मध्यक्रम में अपनी जगह, टीम को जिताए कई मैच, लेकिन विश्व कप खेलने का सपना रह गया अधूरा। डॉक्टर माँ बाप के क्रिकेटर बेटे, पाँच साल की मोहलत में जिसने पूरा किया अपना सपना, अपने बेहतरीन शैली, सुदृढ़ तकनीक और आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाने जाने वाला यह शानदार बल्लेबाज। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Chak de Cricket, मैं हूं पीयूष और आज हम बात करेंगे एक ऐसे खिलाड़ी की अनसुनी कहानी की जिसे टीम इंडिया को कई मैचों से हार से उबारने में संकट मोचन के नाम से जाना जाता था, जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हमेशा खेलता था बेहतरीन पारियां, जिससे त्रस्त रहती थी कंगारुओं की टोली। जी हां, हम बात कर रहे हैं भारतीय टीम के very very special VVS Laxman की। दोस्तों, यूं तो आप लक्ष्मण के बारे में बहुत कुछ पढ़ या सुन चुके होंगे, लेकिन आज हम आपको उनके जीवन से जुड़ी ग्यारह अनसुनी और रोचक कहानियां सुनाएंगे। लक्ष्मण के बारे में सबसे पहली रोचक बात यह है कि भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के ये परपोते हैं, जबकि इनके माता-पिता विजयवाड़ा के प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर शांताराम और डॉक्टर सत्यभामा है। दूसरी कहानी यह है कि लक्ष्मण बचपन में पढ़ने में बहुत अच्छे थे। दसवीं में उन्हें साइंस में अंठानवे प्रतिशत मार्क्स प्राप्त हुए थे, जिससे खुश होकर माता-पिता चाहते थे कि वो भी उनकी तरह डॉक्टर बने और उन्होंने स्नातक में लक्ष्मण का दाखिला एक मेडिकल कॉलेज में करवा दिया। लेकिन क्रिकेट के दीवाने लक्ष्मण के मन में रह रहकर क्रिकेट के लिए हिलोरे मारता रहता। अंततः उन्होंने अपने पेरेंट्स को इस बारे में बताया तो वो इस शर्त पर राजी हुए कि पाँच सालों में वो क्रिकेटर बन गए तो ठीक, नहीं तो डॉक्टरी का पेशा ज्वाइन कर लेंगे। सबसे अद्भुत बात यह थी कि लक्ष्मण पाँच साल पूरा होते होते भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट टीम में पदार्पण कर चुके थे। तीसरी बात यह है कि वेरी वेरी स्पेशल और मिस्टर स्पेशल के नाम से मशहूर लक्ष्मण को हम बस इन्हीं नामों से जानते हैं, जबकि असल में उनका पूरा नाम वेंगीपुरपु वेंकट साई लक्ष्मण है। चौथी बात कि लक्ष्मण उन्नीस सौ चौरानवे में रणजी अंडर 19 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ डेब्यू मैच में अट्ठासी रनों की पारी खेले थे। कमाल की बात यह है कि उसी मैच में ऑस्ट्रेलिया के ब्रेट ली और जेसन गिलेस्पी भी अपना डेब्यू खेल रहे थे। पांचवी बात कि लक्ष्मण ने उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे के रणजी ट्रॉफी सीजन के क्वार्टर फाइनल मैच में पंजाब के खिलाफ हैदराबाद के लिए खेलते हुए प्रथम श्रेणी में पदार्पण किया था। ये पहली बार डक यानी शून्य पर आउट हो गए थे। छठी रोचक बात यह है कि लक्ष्मण को यूं ही ऑस्ट्रेलिया का काल नहीं कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने कई बड़ी पारियां खेली है, लेकिन ये मज़ेदार किस्सा 2008-9 का है कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के समय लक्ष्मण टॉप फॉर्म में थे, क्योंकि इस श्रृंखला में उन्होंने चार टेस्ट मैचों में एक दोहरे शतक और दो अर्धशतकों के साथ तीन सौ इक्यासी रन बनाए। दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में तीसरे टेस्ट के दौरान लक्ष्मण ने पहली पारी में नाबाद 200 रन बनाए थे।
जिसमें उन्होंने कलाइयों का और लेग साइड के फ्लिक का विशेष उपयोग किया था। उसी पारी में गौतम गंभीर ने 206 रन बनाए थे। लक्ष्मण और गंभीर भारत के लिए एक पारी में दोहरा शतक लगाने वाले और ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध ऐसा करने वाले बल्लेबाजों की पहली जोड़ी बन गए थे। रोचक बात यह है कि लक्ष्मण का दोहरा शतक था, जबकि उन्होंने पहला दोहरा शतक ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध ही बनाया था। सातवीं खास बात यह है कि ऑस्ट्रेलिया टीम लक्ष्मण से कुछ इस कदर खौफ खाती थी कि उस वक्त के ऑस्ट्रेलियाई कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने यह ऐलान कर दिया था कि उन्हें लक्ष्मण को आउट करने का गुण सिखाने वाले को वो अपना कोच मान लेंगे। आठवीं रोचक बात यह है कि यूँ तो लक्ष्मण ने अपने कैरियर में कई मैच जिताऊ पारी खेले, लेकिन उन्होंने जनवरी 2010 में बांग्लादेश में दो टेस्ट मैचों की सीरीज में पहले मैच के दौरान एक नाबाद अर्धशतक बनाने के बाद खुद को घायल कर लिया। चोट ने उन्हें तीन सप्ताह के लिए बाहर बैठने के लिए मजबूर कर दिया और कोलकाता में आयोजित दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ अंतिम टेस्ट के दौरान वो दोबारा एक्शन में लौट आए और उन्होंने एम एस धोनी के साथ सातवें विकेट के लिए रिकॉर्ड 143 रनों की साझेदारी की। दक्षिण अफ्रीका के बल्लेबाज हाशिम अमला ने दोनों पारियों में शतकों के बावजूद भारत पांचवें दिन के खेल के अंतिम 10 मिनट में एक पारी और संतावन रनों से जीत हासिल कर लिया था। इस जीत ने भारत को टेस्ट सीरीज ड्रॉ कराने में और दुनिया की नंबर एक टीम बने रहने में मदद की। इस सीरीज के दौरान लक्ष्मण ने 7000 रन भी पूरे किए थे। नौवीं रोचक बात है कि लक्ष्मण ने उन्नीस सौ छियानवे में ही टेस्ट क्रिकेट में अपना पदार्पण किया था, लेकिन सचिन, द्रविड़, गांगुली और अजहर जैसे मध्यक्रम के दिग्गज बल्लेबाजों के कारण उन्हें सलामी बल्लेबाज के रूप में टीम में जगह दी गई। बतौर सलामी बल्लेबाज उन्होंने कुछ अच्छी पारियां भी खेली, लेकिन बावजूद इसके लक्ष्मण को ओपनिंग बैट्समैन की भूमिका में खुद को सहज नहीं पाते थे। उन्होंने निर्णय लिया कि वो खुद घरेलू क्रिकेट तक ही सीमित रख लेंगे। नतीजतन वे लगभग एक साल टीम से बाहर रहे, लेकिन वर्ष 2001 में उन्हें ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध टेस्ट सीरीज में द्रविड़ की जगह मध्यक्रम में तीसरे नंबर पर खेलने के लिए टीम में वापस बुलाया गया और इसके बाद लक्ष्मण ने लगभग हार चुकी टीम इंडिया के लिए दो सौ इक्यासी रनों की विशाल पारी खेल न सिर्फ भारत को जीत दिला दिया, बल्कि वो क्रिकेट इतिहास के सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो गए। लक्ष्मण की इस पारी को क्रिकेट इतिहास की सर्वोत्तम पारियों में से एक कहा गया है। कमाल की बात यह है कि लक्ष्मण ने 2018 में एक किताब दो सौ इक्यासी एंड बियॉन्ड में अपने जीवनी को लिखते हुए इस पारी के पहले और बाद में हुए असर को खास ध्यान में रखते हुए लिखा है। दसवीं रोचक कहानी यह है कि यह एक दुखद बात है कि 220 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने के बाद ये बल्लेबाज कभी विश्व कप नहीं खेल सका। हालांकि साल 2003 में खेले गए विश्व कप के लिए लक्ष्मण भारतीय टीम में चुने जाने के हकदार थे, लेकिन आखिरी समय में उनका नाम वर्ल्ड कप टीम से हटा लिया गया। इस बात से लक्ष्मण खुद को बहुत खफा हुए थे, जिसके बारे में उन्होंने अपने किताब में विस्तार से चर्चा की है। उन्होंने बताया है कि किस तरह भारतीय टीम में उनके न चुने जाने के कारण उन्होंने टीम इंडिया के कोच जॉन राइट के साथ रिश्ते खराब हुए थे। लक्ष्मण ने कहा था कि मेरे कैरियर का यह सबसे निराशाजनक दौर था।
ग्यारहवीं और आखिरी अनसुनी कहानी यह है कि लक्ष्मण को मूल रूप से आईपीएल के पहले सीजन में उनके घरेलू फ्रेंचाइजी डेक्कन चार्जर्स के लिए आइकन प्लेयर के रूप में नामित किया गया था। डेक्कन चार्जर्स की नीलामी में उन्हें तीन लाख पचहत्तर हज़ार डॉलर में खरीदा और उन्हें पहले सीजन में कप्तान भी बनाया। हालांकि टूर्नामेंट में टीम के खराब प्रदर्शन के बाद लक्ष्मण ने सीजन के बीच में खुद को टीम से बाहर कर लिया और एडम गिलक्रिस्ट ने कप्तान के रूप में पदभार संभाला और अगले दो सत्रों में टीम का नेतृत्व किया। 2011 में मेगा नीलामी में लक्ष्मण को कोची टस्कर्स केरल की नवगठित फ्रेंचाइजी द्वारा चार लाख डॉलर में खरीदा गया था। हालांकि इस बार वह पहले तीन मैचों के बाद चोटिल हो गए और बाकी सीजन नहीं खेल पाए। तो दोस्तों, कैसी लगी लक्ष्मण से जुड़ी यह ग्यारह अनसुनी कहानियों की दास्तां? अगर आप भी इनके अलावा कोई अनसुनी कहानी जानते हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।